झारखंड शिक्षा परियोजना परिषद की ओर से 22 शिक्षिकाओं की नियुक्ति मामले को ठंडे बस्ते में डाल दिया गया है। बालिका आवासीय विद्यालय सिमडेगा में नियुक्ति के लिए आवेदन निकाले जाने के आठ महीने बाद क्या हुआ, ये कोई बताने को तैयार नहीं है। देखिए ये रिपोर्ट।
विज्ञापन के जरिए हिंदी, अंग्रेजी भाषा, गणित, विज्ञान, सामान्य विज्ञान और शारीरिक शिक्षा के लिए कक्षा पांचवी से कक्षा आठवीं तक के लिए योग्य अभ्यर्थियों से आवेदन मंगाया गया था। इसी प्रकार कक्षा आठवीं से लेकर बारहवीं तक के लिए भाषा विज्ञान, सामान्य विज्ञान और इकोनॉमिक्स के लिए पूर्णकालिक शिक्षिकाओं का चयन किया गया था। हिंदी और अंग्रेजी भाषा के शिक्षिकाओं के लिए किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से संबंधित विषयों में स्नातक की अर्हता जरूरी की गई थी। जनजाति के लिए प्राप्तांक में छूट दी गई है। इसके अलावा राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद द्वारा शिक्षक पात्रता परीक्षा में उत्तीर्ण करना भी जरूरी किया गया है। इसके लिए सरकार की तरफ से अभ्यर्थियों के लिए मेधा सूची भी तैयार कर ली गई थी, पर ना तो साक्षात्कार लिया गया और ना ही शैक्षणिक दस्तावेजों की जांच की गई। जारी विज्ञापन में महिलाओं के लिए 38 वर्ष की आयु सीमा अधिकतम उम्र निर्धारित की गई थी। इसके अलावा अनुसूचित जाति, जनजाति के लिए 40 वर्ष तथा दिव्यांग व्यक्तियों के लिए उम्र सीमा में 10 फीसदी तक की छूट की गई थी। जनवरी तक नियुक्ति को लेकर सारी प्रक्रियाएं पूरी कर ली गई थी। अब 22 शिक्षिकाओं की नियुक्ति का मामला क्या हुआ, किसी को कुछ पता ही नहीं। मेधा सूची में चयनित शिक्षिकाओं का भविष्य भी अधर में लटक गया है। विज्ञापन के जरिए हिंदी, अंग्रेजी भाषा, गणित, विज्ञान, सामान्य विज्ञान और शारीरिक शिक्षा के लिए कक्षा पांचवी से कक्षा आठवीं तक के लिए योग्य अभ्यर्थियों से आवेदन मंगाया गया था। इसी प्रकार कक्षा आठवीं से लेकर बारहवीं तक के लिए भाषा विज्ञान, सामान्य विज्ञान और इकोनॉमिक्स के लिए पूर्णकालिक शिक्षिकाओं का चयन किया गया था। हिंदी और अंग्रेजी भाषा के शिक्षिकाओं के लिए किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से संबंधित विषयों में स्नातक की अर्हता जरूरी की गई थी। जनजाति के लिए प्राप्तांक में छूट दी गई है। इसके अलावा राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद द्वारा शिक्षक पात्रता परीक्षा में उत्तीर्ण करना भी जरूरी किया गया है। इसके लिए सरकार की तरफ से अभ्यर्थियों के लिए मेधा सूची भी तैयार कर ली गई थी, पर ना तो साक्षात्कार लिया गया और ना ही शैक्षणिक दस्तावेजों की जांच की गई। जारी विज्ञापन में महिलाओं के लिए 38 वर्ष की आयु सीमा अधिकतम उम्र निर्धारित की गई थी। इसके अलावा अनुसूचित जाति, जनजाति के लिए 40 वर्ष तथा दिव्यांग व्यक्तियों के लिए उम्र सीमा में 10 फीसदी तक की छूट की गई थी। जनवरी तक नियुक्ति को लेकर सारी प्रक्रियाएं पूरी कर ली गई थी। अब 22 शिक्षिकाओं की नियुक्ति का मामला क्या हुआ, किसी को कुछ पता ही नहीं। मेधा सूची में चयनित शिक्षिकाओं का भविष्य भी अधर में लटक गया है।